तो आज देख सकते हैं हम आये हुए यामा के सुरूम पर तो यह है यामा सीफ सक्ती मोटो तो हम यह पर आये हुए तो आप देख सकते हैं कि यामा यह पर आपको इसका अपको इसका अपको सुनाते हैं कि इसके अपको पीछे और इंचे पहले भी मिलता था लेकिन अभी भी आपको फ्यूल इक्शन मिल जा रहा है और इसमें कैटलिटी कंवर्टर कंपनी ने एड़ कर गिया है जो कि यह काफी अच्छा बात है और आप जैस है मिल जाते हैं इसका अपर स्टैक्स कोर निकलते हैं अब वाइक को स्टाटर करके आपको सुनाते हैं प्रक्राइब करने आपको बहुत सारे देखने को मिल जाते हैं यहां पर आपको स्पीड इंडिकेटर मिल जाता है यह आर्पीएम मीटर हो गया यह गियर पोजिस्टिंग इंडिकेटर हो गया यह इसे फ्यूल िगेज हो गया यह सब्विचर आपको मिल जाता है यहां पर आपको यहजाता है इस अपको इसमें नहीं मिलता है तो अब बात करते हैं इस बाइक कि बाइक की तो आप से ख़ड़ा बाइक को दिखा देखा एक साथ जो कम बाइक का बात करते हो जो ढखे डिजाइन ऊसका थोड़ा से चेंज किया गया है और अब इसका बैक का टाइर को भी देख सकते हैं पहले आपको इसमें नॉर्मल टायर देखने को मिलता था बटा आप आपको इसमें रेयर में रेडियल टायर देखने को मिलेगा जो कि काफी अच्छा बात है रेयर में आपको इसमें रेडियल टायर देखने को मिल रहा है जो कि काफी अच्छा ग्रिप देगा और बात करते हैं टायर की सेक्शन की तो इसमें आप देख सकते हैं यहां पे लिख सकता हरा तो अधर आपकी high five you family То !! है जैसे ही भाइक अभी न्यूपर में आप देख सकते हैं अभी दोन उंछ तब करो जा रहा है बसक तो मिर्जा पर आपकोर देखने को了 देखसके अभी आपको स्टार्ट करूंगा इपर सायए इंट ए सकते अब जैसे ही मैं इसको डियर में डालूंगा आप देख सकते हैं आप यह जाएगा यह हो गया इसका ब्रेश्ट का यह आपका फीचर हो गया कि निव फीचर कंपणी ने एड किया कि अगर साइड इस्टेंट लगा हुआ रहेगा तो बाइक आपकी जैसे कि आप देख सकते स् लगा हो तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले ताकि ऐसी कोई भी बाइक अपडेट्स आप से मिस ना हो जाए तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करते हुए जाए और नेक्स्ट वीडियो में मैं इसका आपको राइड रिव्यू दूंगा फर्स्ट लगो